आज हम आलू और प्याज के बहुत ही टेस्टी, कुरकुरे और चटपटे पकौड़े बनाकर तैयार करेंगे। आप मेरे इस तरीके से पकौड़े बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। ये देखिए कितने कुरकुरे पकौड़े बनकर तैयार हुए हैं। तो रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। पकौड़े बनाने के लिए एक बड़ा सा बर्तन ले लीजिए ताकि सारी चीज़ें मिक्स करना आसान हो जाए। हमने यहाँ 1 कप बारीक कटा हुआ आलू लिया है। आलू को काट कर पानी में डाल दिया था, उसके बाद पानी से निकाल कर इसे कपड़े से पोंछ लिया है। अब हमने यहाँ 1 कप ही बारीक कटा हुआ प्याज लिया है। आलू और प्याज हमने बराबर क्वांटिटी में लिए हैं। यहाँ हमने 2 हरी मिर्च ली है, ये कम तीखी वाली है, इसके लिए मैंने ज़्यादा मात्रा में ली है। थोड़े से तीखे पकौड़े बहुत अच्छे लगते हैं। हरी मिर्च आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। 1 इंच अदरक के टुकड़े को मैंने कद्दूकस करके डाल दिया है। आधा कप बारीक कटा हुआ ताज़ा धनिया डाल दिया है। धनिया अच्छे से लीजिएगा, बहुत अच्छा लगता है। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और 2 पिंच के करीब मैंने यहाँ हींग डाल दी है। हींग से बहुत अच्छी खुशबू आती है। अब हमने यहाँ 1 छोटा चम्मच Chaat masala लिया है और आधा छोटा चम्मच आमचूर का पाउडर डाल दीजिए। एकदम चटपटे पकौड़े बनाकर तैयार कर रहे हैं। 1 चम्मच मैंने यहाँ नमक डाला है। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल दीजिएगा। 1 छोटा चम्मच अजवाइन डाला है। अजवाइन को हाथों से क्रश करके डाल दीजिए। अब हमने यहाँ 2 चम्मच चावल का आटा लिया है। चावल का आटा डालने से पकौड़े बहुत ही कुरकुरे बनते हैं। यदि आपके पास चावल का आटा नहीं है तो चावल को मिक्सर में चलाकर पीस लीजिए और उसका आटा तैयार हो जाएगा। सारी चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सारी चीज़ें मिक्स हो गई है। अब हमने यहाँ 1 कप बेसन लिया है। बेसन को हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके बेसन डालिए और इसे मिक्स करते जाइए। बस आलू और प्याज अच्छे से बाइंड हो जाए इतना ही बेसन हमें डालना है। इससे हमारे पकोड़े स्वादिष्ट भी बनेंगे और ज़्यादा कुरकुरे बनेंगे। हाथों से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। थोड़ा सा बेसन मैंने और डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और यदि आपको सूखा लगे तो इसमें केवल 1 से 2 चम्मच पानी का ही इस्तेमाल कीजिएगा। इसमें ज़्यादा पानी का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आलू और प्याज में भी मॉइस्चर होता है। तो ये हमारा घोल बनकर तैयार हो चुका है। केवल 2 चम्मच बेसन हमारा बच गया था 1 कप में से, बाकी सारा लग गया है। और ये देखिए आलू प्याज अच्छे से बाइंड हो रहे हैं, इस तरह से चेक कर लीजिएगा।
अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच गरम तेल डाल देंगे। हमने साइड में पकौड़े तलने के लिए तेल गरम होने के लिए रख दिया था। पहले चम्मच से मिक्स कीजिएगा क्योंकि तेल बहुत गरम है। और अब हम इसे हाथों से बढ़िया से मिक्स कर देंगे। तो ये हमारा पकौड़े का घोल बनकर तैयार है। इधर हमने तेल भी गरम होने के लिए रखा हुआ था। तेल पकौड़े तलने के लिए पहले अच्छा गरम होना चाहिए। तो एक एक करके पकौड़े इसमें डाल दीजिए। थोड़े छोटे साइज़ के पकौड़े ही डालिएगा। और अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर फ्राई करने से पकौड़े बहुत ही टेस्टी और कुरकुरे बनेंगे। तो बस इन्हें अलट पलट करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लीजिए। ये देखिए हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आने लगा है। जैसे जैसे पकौड़े फ्राई हो जाते हैं, इनमें जो झाग रहता है वो धीरे धीरे कम हो जाता है और ये हमारा एक बैच फ्राई होकर तैयार हो चुका है। तो हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए बहुत बढ़िया पकौड़े बने हैं। इसी तरह से हम बाकी के पकौड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। जितना हमने मेज़रमेंट लिया है उसमें दो से तीन लोगों का हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा सेकेंड बैच भी फ्राई हो चुका है। इसी तरह से हम सारे पकौड़े बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप इस तरह से पकौड़े बनाकर ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएंगे। और मैं आपको दिखा देती हूँ, ये बहुत ही कुरकुरे बने हैं। ये पकौड़े ऊपर से कुरकुरे बने हैं और अंदर से सॉफ्ट। तो ये देखिए मैं आपको इसे तोड़कर भी बता देती हूँ। तो चलिए अब हम पकौड़ों के साथ खाने वाली हरे धनिए की चटनी भी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमने एक कप हरा धनिया लिया है। आठ से दस पत्ते पुदीना के डाल दीजिए। पुदीना का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। हमने इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा डाला है और साथ ही दो हरी मिर्च। एक टेबलस्पून भुने हुए चने की दाल डाल दीजिए। एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने यहाँ चाट मसाला लिया है और आधा छोटा चम्मच नमक लिया है। साथ ही आधा छोटा चम्मच चीनी डाल दीजिए और पानी डालकर इसे पीस लीजिए। एक बाउल में निकाल लीजिए और अब हम इसमें खट्टेपन के लिए आधे नींबू का रस डाल देंगे या एक छोटा चम्मच नींबू का रस डाल दीजिए और बस इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। ये हमारी हरे धनिया की चटनी बनकर तैयार है। आप चाहें तो इसमें दो कली लहसुन की डाल दीजिए और भी मज़ा आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।